डॉक्टर सुशीला तिवारी राजकीय अस्पताल के डॉक्टर्स रूम में रखे इलेक्ट्रॉनिक गैजेट और बैग पर हाथ साफ करने वाला चोर आखिरकार पुलिस के हाथ चढ़ गया है। आपको बता दें कि एक हफ्ते पहले सुशीला तिवारी राजकीय अस्पताल में एप्रन पहने चोर ने डॉक्टरों के रूम से मोबाइल, लैपटॉप समेत अन्य सामान पर हाथ साफ कर दिया था, जिसके बाद अस्पताल के मेडिसिन विभाग में तैनात डॉक्टर राहुल बिष्ट ने पुलिस को तहरीर सौंपी थी। वहीं आज पत्रकार वार्ता करते हुए एसपी सिटी प्रकाश चंद आर्य ने बताया कि पुलिस ने देवलचौड़ निवासी आरोपी युवक अरुण पाठक को उसकी बाइक और बैग समेत एफटीआई मोड़ के पास से गिरफ्तार किया है। फिलहाल पुलिस को आरोपी युवक से चुराया गया सारा सामान मिल गया है। तो वहीं आनंदपुर हल्द्वानी निवासी वेदांत मौर्य की गोली मारने के आरोप में फरार चल रहे आरोपी किशन ठाकुर उर्फ बबलू और उसके एक अन्य साथी सुरेंद्र सिंह को गिरफ्तार कर दोनों आरोपियों को रामपुर रोड स्थित बेलबाबा मंदिर के पास से पकड़कर न्यायालय में पेश किया गया, जहां से दोनों को जेल भेज दिया गया है। पूर्व सांसद और भाजपा के वरिष्ठ नेता बलराज पासी ने आज हल्द्वानी के भाजपा कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कांग्रेस पार्टी पर जमकर हमला बोला। इस दौरान उन्होंने कहा कि कांग्रेस हमेशा से ही तुष्टिकरण की राजनीति करती है और देश की जनता आज पूरी तरह से भाजपा के साथ है, क्योंकि मोदी सरकार के 10 साल के कार्यकाल में देश में बड़ा परिवर्तन हुआ है। इसी के साथ ही बलराज पासी ने कांग्रेस के घोषणा पत्र पर सवाल उठाते हुए कहा कि कांग्रेस जातीय जनगणना के नाम पर देश को बांटना चाहती है, लेकिन पहले चरण में हुए मतदान से ये स्पष्ट हो गया है कि जनता भाजपा के साथ है और भाजपा इस बार देश में 400 सीटों के साथ मजबूत सरकार बनाएगी और नरेंद्र मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे। बढ़ते तापमान में शहर और ग्रामीण क्षेत्र में पानी की कमी से लोगों की परेशानियां दोगुनी हो गई हैं और ऐसे में जल संस्थान की कार्यप्रणाली के खिलाफ भी लोगों में आक्रोश बढ़ रहा है। तो वहीं लंबे समय से पेयजल की कमी से जूझ रहे हल्द्वानी के इंदिरा नगर निवासियों ने खाली बर्तनों के साथ प्रदर्शन किया है। इस दौरान प्रदर्शनकारियों ने कहा कि जल संस्थान की कार्यप्रणाली से लोग बूंद बूंद पानी के लिए तरस गए हैं, लेकिन कई बार सूचना देने के बाद भी जल संस्थान समस्या का समाधान नहीं कर रहा है। इसी के साथ ही उन्होंने चेतावनी दी कि अगर जल्द पेयजल समस्या का समाधान नहीं किया गया तो दफ्तरों में अधिकारियों का घेराव किया जाएगा। हल्द्वानी में गर्मी बढ़ने के साथ ही बिजली कटौती ने लोगों की परेशानियों को बढ़ा दिया है। आपको बता दें कि ऊर्जा निगम के ट्रांसफार्मर की कनेक्शन के अनुसार क्षमता कम होने से लगातार हो रही ट्रिपिंग से लगातार बिजली गुल होना आम हो गया है। ऐसे में लोगों को दिन में कई बार कटौती का सामना करना पड़ रहा है। बताया जा रहा है कि ट्रांसफार्मर क्षमता से ज्यादा कनेक्शन होने से बिजली का उपयोग बढ़ने पर ट्रिप हो रहे हैं, जिससे इससे जुड़े घरों में आधे से एक घंटे तक आपूर्ति बाधित हो रही है और जल्द ही इसका समाधान नहीं किए जाने पर लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। तो वहीं ऊर्जा निगम के अधिशासी अभियंता प्रदीप कुमार ने बताया कि जरूरत के अनुसार नए ट्रांसफार्मर बदले जा रहे हैं।
हल्द्वानी में बढ़ते तापमान के साथ लगातार बढ़ रही तपिश और लू ने लोगों को बेहाल कर दिया है। आपको बता दें कि कई दिनों से अधिकतम तापमान सैंतीस डिग्री सेल्सियस से अधिक बना हुआ है और ऐसे में हल्द्वानी सहित मैदानी क्षेत्रों में गर्मी लगातार भीषण हो रही है। वहीं गर्म हवाओं के थपेड़ों ने भी परेशानी बढ़ा दी है। जहां हल्द्वानी में बुधवार को भी गर्मी ने सुबह से ही असर दिखाना शुरू कर दिया, तो वहीं सुबह तक तापमान बत्तीस डिग्री सेल्सियस को पार कर गया और ऐसे में तेज गर्मी और लू चलने से बाजारों में भी लोगों की आवाजाही काफी घट गई है।